Rajasthan की लोक कला, संस्कृति और उत्सव कैसे आपस में एक दूसरे से गुथे हुए हैं, इसकी अगर बानगी देखनी है तो देखिए बीकानेर की गणगौर। नवविवाहित महिलाएं होली के दूसरे दिन से सोलह दिनों तक ईसर गणगौर यानी भगवान शिव और पार्वती की पूजा करती हैं। इसके लिए घर में ईसर गणगौर लाए जाते हैं। घर की महिलाएं आंगन में बैठकर गीत गाती हैं, मंगल कामनाएं करती हैं। बीकानेर शहर अपने मीठे और तीखे स्वाद और किलों हवेलियों के लिए तो जाना ही जाता है, साथ ही बीकानेर की पहचान है लकड़ी से बनी ये सुंदर गणगौर। सजी धजी गणगौर पीहर आई है। सभी महिलाएं गणगौर का लाड़ लड़ाती हैं, उसे दुल्हन की तरह सजाया जाता है, रिझाया जाता है। सोलह दिन बाद ये गणगौर अपने ससुराल विदा होगी। गणगौर की पूजा के महत्व को बताते हुए रेखा और हीरा देवी बताती हैं कि सोलह दिन तक हर दिन गणगौर की पूजा होती है। इस दौरान जो मन्नतें मांगी जाती हैं वो पूरी होती हैं।
सोलह दिन कंवारी कन्या पूजती है इसको, और महिलाएं जिसका अजूना ना हो रखा हो वो भी इसको पूजती है। और यहाँ पिंडोलिया बनाकर सुबह इनको पूजा जाता है पिंडोलियों के रूप में, और दोपहर में इसका दो बजे के बाद में बासा लगता है। हर घर घर में इसको महिलाएं इकट्ठी होके और फिर इसका अलग अलग गीत गा के और इसको मनाते हैं।
मान्यता ये है कि हमारे यहाँ पर गवर जो पूजा जाता है वो एक मतलब भगवान की भावना से ही पूजा जाता है। उसको रूप दिया गवर का, बाकी है भगवान ही जी है। ये जो सोलह दिन पूजा जाता है उसमें ठंडा के दिन से हम बाहर निकालते हैं, उसके दिन से हम बासा दिलाते हैं खूब धूमधाम से, मतलब कि टाइम ही निकल जाता है और बासा भी अच्छी तरह से लग जाता है। मतलब भावना इतनी अच्छी होनी चाहिए कि हमारे जो भी इच्छा हो वो पूरी कर कर ही जाना पड़ता है इनको भगवान को।
बीकानेर में बनी लकड़ी की गणगौर देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी खासी लोकप्रिय है। अब तो इनकी डिमांड ऑनलाइन भी होने लगी है। खास बात यह है कि बीकानेर में गणगौर बनाने वाले खास परिवार कई पीढ़ियों से इस काम को कर रहे हैं। सागवान की लकड़ी से बनी ये सुंदर गणगौर बीकानेर के अलावा और कहीं नहीं मिलती। एक जोड़े की कीमत ही पच्चीस हजार के ऊपर बैठती है।
हमारी ये तीन चार पीढ़ी से चल रहा है ये काम और पूरा परिवार लगा हुआ है इसमें। ये मेरा डिमांड बहुत है इस गौर की। ये विदेशों में भी जाती है, मुंबई, कलकत्ता, दिल्ली, जहाँ भी ऑर्डर आता है। अब तो ऑनलाइन भी ऑर्डर आने लगे हैं। तकरीबन एक गणगौर बनाने में हमारे तेरह चौदह हज़ार रुपये खर्चा आ जाता है।
और पूरा जोड़ा बनाते हैं तो पच्चीस छब्बीस हज़ार रुपये खर्चा आ ही जाता है इसमें।
तो ये पुश्तैनी काम है, हमारे पहले दादाजी, फिर परदादाजी, अब काका, अब पिताजी कर रहे हैं और उसी उसी से देख के मैं भी काफ़ी टाइम से कर रहा हूँ। हमारे यही रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा सुंदर बनाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसकी आस्था पहुँचाएँ।
गणगौर को तैयार करने के बाद असली काम है उसकी साज सज्जा करना। गणगौर को दुल्हन की तरह सजाया जाता है और सोलह श्रृंगार किए जाते हैं। गणगौर को सजाने का काम भी पीढ़ियों से किया जा रहा है।
गणगौर बीकानेर की प्रसिद्ध है। यहाँ से बन के ऑल इंडिया में सब जगह जाती है गणगौर। ये लकड़ी की बनी हुई है, हाथ से बनी हुई है। और गणगौर आज से नहीं, मुगलों के टाइम से भी इसका सुना हुआ है कि मुगलों के टाइम से भी पहले की है, करीब साढ़े छः सौ साल से सुनते आ रहे हैं हम। तो ये बीकानेर की प्रसिद्ध है और यहाँ से जयपुर, जोधपुर हमारा जाता है माल, तो सब जगह इसकी सेल होती है।
कुल मिलाकर बीकानेर की ये खूबसूरत गणगौर जरूर आपके मन को भाई होगी। गणगौर की सवारी भी बीकानेर के जूनागढ़ किले से निकलती है, जिसमें हजारों की तादाद में लोग शामिल होते हैं। वाकई खूबसूरती बीकानेर के चप्पे चप्पे में है और यहाँ की गणगौर तो लाखों में एक है। ETV Bharat के लिए बीकानेर से अरविंद व्यास की रिपोर्ट।